जब अफगानिस्तान पर तालबान ने कबजा किया था तो तब हमने एक वीडियो की थे उसमें हमने का था कि इसकी रेप्रिकर्शन्स पाकिस्तान तक फीड होंगी उस वक्त बड़ी डिनायल जा रहे थे ऐसे जो लोग थे जो यह खचात का इजहार करें थे उनको बहुत गल के साथ सीजफायर की जंगबंदी की बाते कर रहे हैं जो हमारा बड़ा क्लियर विजन था कि TTP हमारा दुश्मन उससे हम ज़रा थोड़ी से हट गए उससे तो इसमें काफी पहले बाते होती रहीं थी रियूमर्स थी अफवाइन थी कुछ कॉंक्रीट नहीं आ रहा था उस इसके उपर भी हम आगे बात करेंगे वैसे सबसे पहले मेमल किसने बात की थी अरिफल्वी ने बिलकुल यह आरे फल्वी साथ ने बात की थी सप्टेंबर के शुरू की बाते डॉन न्यूस पर एक प्रोग्राम था उनका नादिया मिर्जा साहबा के साथ और उसके अंदर की बात सबसे पहले जो आम माफी की थी प्रेजडेंट आरे फल्वी ने की अच्छा उससे जो है वो बिलकुल एक आउट ओफ ब्लू चीज आई कि अभी तो तालिबान का टेक ओवर हुआ है और ऐसे लग रहे है जैसे पाकिस्तान एक स्ट्रॉंग पोजिशन में है तो यह यह बात क्यों शुरू की फिर हमने देखा कि मिड सेप्टेंबर में फॉरन मिनिस्टर शामूत कुरेशी साहब ने इंडिपेंडेंट को इंटर्व्यू दिया और उन्होंने का कि हम वो नोंने भी यही आम माफी की कि पाड़न करने की बात की कि अगर वो पाकिस्तान की कॉ पर आपको याद होगा कि पिलकुल ऑक्टोबर के स्टार्ट के अंदर वजीर आजम इम्रान खान साथ ने टी रटी वर्ल्ड को इंटर्व्यू दिया और उसके अंदर उनना ने बताया है कि वो चंद ग्रो जो हैं टीटीप के उन से बातचीत में यानिके पाकिस्तान की र इंटिव्यू दिया और उनको यह बात बताईए यह क्या तरीक है अखर आप तो सीसफायर का मौईदा भी आ है सब के सामने आ गया है और उसके इलावा जो है अब तो फवाज चौदरी साब में बताया भी एक्स्प्लीन भी किया कि किस तरीके से हो रहा है उन्होंने मैं कोई अगर ज्याती हुए थी तो वो उस घुसे में टीटीप को जोन किते हैं लेकिन अगर वो छोड़ना चाते हैं और वो इस तरीके से जहें कौमी धारे केंदर आना चाते हैं तो फिर उनको रहा है अच्छा यह जो मुजाकरात का अमल है यह शुरू कैसे हुआ मेरी नजर उती कवाली आलाकों में रिपोर्टिंग करते रहें उनसे भी बात हुए यह मीडिया रिपोर्ट में जो अभी तक हमारे सामने है मुबयना तोर पे पाकिस्तान ने अवगान तालिबान से कहा कि आप अपनी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तमान ना होने दे और आप तरि बातचीत जो है वो शुरू ही अचा पहला जो ग्रूप था जिससे बात की गई जब वजीर आजन का इंटर्व्यू भी आया और जिससे बातचीत चल रही थी वो था हाफिस गुल-बहादर का ग्रूप जो शुमाईली वजीरस्तान में जाहतर वहां पे उपरेट करते हैं उसके बाद अक्तूबर में आपको याद होगा उन्होंने ऐलान किया था बीस दिन का जंगबंदी का ऐलान किया था उसके बाद रूपोर्टर्स कहते हैं फिर बात शुरू ही नूर वली से जो अमीर है तरीके तालिवान के और आप उनकी तरफ से भी आ गया है कि 30 दिन का वो सीस फायर करेंगे अच्छा इस दौरान इस तीस दिन के दौरान होगा ये अब ये भी मीडिया रपोर्ट्स है कि सौ से जायद मिलिटन्स है जिसमें कुछ बड़े सीनिय नाम है जैसे मुस्लिम खान आपको याद होगा सबात में उनको कहते थे तब बुचर अव सबात और उनको बलके सजाय मौत हुई भी है मिलिटरी कोर्ट से उनका भी इसमें नाम है मीडिया रपोर्ट्स के मताबिक और सौ और मिलिटन्स हैं जिनको तहरी के तालिबान कहती है कि आप पहले रहा करें और फिर हम बातचीत को आगे लेके जाएंगे तो अभी जब तक वो रहा नहीं होते तब तक सीजफाय रहेगा और उसके बाद अगर रहा हो जाते हैं तो फिर उसके बाद बातचीत आगे चलेगी एक और चीज़ जो बड़ी इंट्रिस्टिंग हुई इस दोरान एक तरीके तालिबान में वीडियो भी रिलीस की आप लोगों ने पता नहीं देखी है नई जिसमें उन्हों ने पिक्चर्स थी बलके उन्होंने नूर वली को दिखाया और उन्होंने ये दावा किया कि अजरुल इसलाम साब ने जब फवाच वादी साब से ये पूछा तो उन्होंने बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया उन्होंने का हमारी इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मताबिक ऐसा कुछ नी हुआ वो अभी थक अफगानिस्तान में है तो अभी तक कहा ये जाता है कि तीन वो से पीटीम के जो ये पीटीम के जो लीडर्स है और लोग जो अच्टिविस्ट जो फॉर्मर ट्राइबल एरिया यां केपी में रहते हैं वो बता रहे हैं कि जो टी्टीप है वो वापिस रीग्रूप हो रहे हैं कि नजर आता है कि वहाँ पे छोटे-मोटे अटैग्स भी हो रहे हैं, एक्टिविस्स को मारा भी जा रहा है, डराया धमकाया भी जा रहा है, लेकिन रियासत की तरफ से डिनाया ला रहा था, कि नहीं हमारे जो आपरेशन से वो बिल्कुल सक्सेस्फुल है, हमने टीटीपी को इलिमिनेट कर दिया है, ये रियासत की तरफ से दाव अफगानिस्तान एक अलग सिचुएशन है पाकिस्तान एक अलग मामला है अब वो सब बातें जो पीटीम कह रही थी जो यहां पे आक्टिविस्ट्स फॉर्मर फाटा केपी के कह रहे थे उनकी बात दुरुस्त साबित हो रही है तो यह मेरा खाले एक सबसे बड़ी चीज है क 2014-15 में बहुत सी कन्फूजन थी हमारी टीटीपी के साथ बहुत अरसे बाद ये एक युनानिमस फैस्ता लिया गया रियासत ने भी मुखतलिफ पार्टी ने भी मिलके ये फैस्ता किया कि अब इनके साथ हमने डील करना है ये एक थ्रेट है पाकिस्तान की सॉर्विंटी को अब कॉंप्रमाइज ने करना उससे पहले आपको याद होगा ये डील्स कोई नहीं बात तो नहीं है बार-बार डील्स होती थी बार-बार डील्स तोड़ी जाती थी और अकसर टीटीपी की तरफ से ही तोड़ी जाती थी Eventually National Action Plan Against Terrorism आया वो unanimous एक प्लान था उसमें रियासत डिफरेंट पार्टी ने मिलके फैसला किया और मैं पढ़के आपको बताओ अब चाहिद ये भी पूछना चाहिए हकूमत से कि क्या उन्हों ने अब PTI ने और मुझे नहीं पता रियासत की कौन से इंस्टिटूशन ने मि पूछ फैसला कर लिया है बाकी पार्टी इसको पार्लिमंट को कॉन्फिडेंस में लिये बगैर कि अब National Action Plan खतम हो गया है उसमें क्या था strict action लिया जाएगा militant outfits और armed gangs के खिलाफ उनको operate नहीं किया जाएगा उनको देश्टगर्दी के कवानीन जो उनको मजबूत किया जाएगा प्रोसेस इसको मजबूत किया जाएगा उन्हें सजाएं होंगी उन्हें convictions होंगी ये देखिए जरा strict action लिया जाएगा literature, newspapers, magazines के पे ज इसमें मुलवेस हैं वो जिस तरह की teaser produce कर रहे हैं जो hatred induce करता है choking of financing of terrorist and terrorist organizations तो ये सब कुछ जो है ये क्या नहीं कर पाए हम और अब हमने छोड़ दिया है कि ये प्रेटेंस भी नहीं होगा कि ये रियासत की priorities है अच्छे एक दूसरी तरफ से point of view आ रहे है वो ये है कि आप के मुझाकरात के लावा कोई हल नहीं और आप जंगे करते रहें आप operations करते रहें काम्याब होंगे फिर वो फिर रीगूप कर जाएंगे फिर काम्याब होंगे फिर रीगूप कर जाएंगे शायद रियासत हारे यह सारा मामला चलता रहेगा तो आपको मुझाकरात की करने पड़ेंगे आखर देखें नताशा इसमें मेरा तो जो मसले है यह हमें जिसरा मेंने का कि प्रेजिडेंट अल्वी साब से बात शुरू है और बिलकुल एक out of the blue एक surprise थी सब के लिए किस तरह बात में पता चला अभी अभी हम हकूमत से पता चल रहे है कि अफगान तालिबान ने यह यह जो हकूमत है सवका तालिबान के अंदर इन्हों ने दर्खवास की कि आप इनके साथ जो है मुझारात करें फिर एक close door meeting होती है 8 November को उसके अंदर Parliament के चंड लोगों को बताया जाता है रियासत की त इसके अंदर अवाम को बिलकुल अंधेरे में अभी तक रखा जा रहे है सिरफ announcements की जारी है ना पहले कि अमनेस्टी दे जाएगी तो अवाम को अंधेरे में होना नहीं चाहिए क्योंकि यह बात डिबेट अब होनी चाहिए Parliament के इसके ओपर consensus बना है कि किस तरीके से आगे ज रहे हैं यह स्टेट तो अपने फिरदौस साब को मैं सुन रही थी उन्होंने का कि स्टेट तो अपने किलाफ जो चीजें हुई है वो टीटीपी को माफ कर सकती वो अख्तियार है लेकिन जो परस्नल लॉसेजों हैं हमारी सकतर 80,000 शाहते होई हैं पाक्स्तान के अंदर जो बनाया जाएगा कि जिसके अंदर financial compensation भी और भी कुछ हो लेकिन यह चीजे सामने तो आनी चाहिए मेरा तो यह सीक्रेट डील मतलब वो टीएल्पी के साथ मौइदा हो या वो टीटीपी के साथ agreement हो रहा हो सीक्रेट की मेरा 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 खाल अगर रियासत ने फैसला कर लिया ह है ना कि उन्होंने डील करनी है और उन्होंने लोगों को जो पाकिस्तानियों की जान लेने में उनके खिलाफ हमले करने में बच्चों को स्कूलों को पार्क्स में हर जगा उनको उन्होंने अमनेस्टी देनी है तो मेरा नहीं ख्याल कुई लीगल हरल है हमारे आइन में प् कुक के आक्टिविस्स तंजीमें, उन सब को इफिलाव था, कि आपने military courts को jurisdiction दे दी, कि वो जो civilians हैं, जो allegedly देशतगर्दी में मुलविस हैं, वो उनको ट्राय करें, अब सेंकडों लोगों को ट्राय किया गया, बिल्कुल opaque trials में, पिशावर high court का फैसला है, जिसमें उन्होंने null and void कर दिये, कई इस तरह की सजाएं, क्योंकि उन्होंने का, तशद्द के बाद convictions होई हैं, तब जो उन military courts के खिलाफ बात करता था, उनको कहा जाता था, आप तो terrorist sympathizer हैं, और उसमें अक्सर जो लोग हैं, वो आपके low level, जो अब बात होती हैं ना, कि वो ideological लोग नहीं थे, उन्होंने अपनी मजबूरियों के तहट, मेरा तो खाल है कोई भी justification, रहशत गर्दी की नहीं है, उनको सजाएं हुई, और अब चिन लोगों के साथ deals होंगी, वो leadership होगी, अज़र मेरे सब्सक्रा से, दो सवाल है, चले आपने, रियास्त ने फैसला कर लिया, आपने मुज पांड़ी है, इनको इंडिया से पैसे आपे है, यह आपने डुसीयस भी दिये, आपने दुनिया भर में इस पर बाती, विडियो भी रिलीसी, उनाइटे ने इसको डेजिगनेट किया वे, अब आप दुनिया को जा के क्या कहेंगे? अच्छा आप यह दूसरे सवाल से पहले, दूसरे सवाल से पहले देखेंगे, तो हमने टीलपी को विगा था, वो तो हमने चार दिन बार बदल दी बात, इसके आपने अपने अलाकों में चले जाते हैं, इनको आप रिहबिलिटेट करने के लिए, वापस माश्रे का हिस्स बनाने के लिए क्या कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि यह हत्याह डाल के वापस जाके कोई काम करना शुरू कर देंगे, या कोई जौब ले लेंगे, आपने इनको रिहबिलिटेट करना है, कितने सालों से यह लड़ रहे हैं, तो इनकी रिहबिलिटेशन पॉलिसी क्या है, आपने यह तो कर दिया, फेसे जैसे महमल ने यह बात की, आपको पार्लिमेंट में यह चीज लाना बहुत जुरूरी है, कुछ चीजे चले आप हूफिया रखे हैं, जैसे आपको याद होगा कि अफगान तालिबान की जब कॉंगर्स में बात हो रही थी, तो उनके जो आपको पार्लिमेंट में लाने की जान तक बात है, अभी मुझे ख्लेर उसका पता नहीं लेकिन यह हुआ है कि I think Bilawal Bhutu Zaddaari साब ने और शायचे बाश्रीफ साब ने भी तो उन्होंने का है कि आप इसको पार्लिमेंट में लेके हैं, उन्होंने का है कि आप इसको पार्ल कि आप नहीं जीच सकते उनसे और वो आप से नहीं जीच सकते वो रियासते पाकिस्तान को नहीं हरा सकते और आप TTP को खतम नहीं कर सकते हैं, उसके पीठी एक पूरी आइडियोलोजी है, तो मुझाकरात के लावा कोई हाल नहीं है, अब अगर हम बात करते हैं कि APS के बच अकरात की या जो इसके फेवर में हैं, मुआइदे के, वो कह रहे हैं कि ऐसे वाकिये मजीद होते रहेंगा, अगर TTP को ना रोका गया, मैं जवाब दे सकती हूं, अचा, ठीक है, ये कहा जाता है, लेकिन मेरा खैल है, ये एक तरह से बहस को डिफलेक्ट करने की एक स्ट्र पहली बात ये, दूसरी बार मैं मुआहिदे के खिलाफ नहीं हूँ, डील के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन TTP ने वार क्राइम्स किये हैं, वो एक बहुत बड़ी चीज होती है, उसमें अमनिस्टी, पाड़न्स अगर आप देंगे, आप बैनलोक्वामी अपनी जो कमिटमे होई हैं, उस पे अब ट्राइल हो रहे हैं, वार क्राइम्स के, आप कुछ साल पहले के ये लीडर्शिप को आप माफ कर देंगे, क्योंके वो कहेंगे हम हत्यार डाल रहे हैं, तो दूसरी बात ये है, आप डील करें, लेकिन आप किस बेसिस पे करेंगे, ये बहुत एहम है तीसरी बात, फवाज चौदरी साहब ने कहा, कि हम मुकामी जो लोग हैं, उनको साथ लेके उनसे बातचीत करें, पी टीम कहा है इस सब में, वो लोग सबसे जादा जिन्होंने सफर किया है नताशा, वो आप उनको मुल्क दुश्मन कह रहे हैं, उनके अली वजीर साहब ज पूर्व ज़रूर होनाँ छे रियासत की तरफ से फैसला हो चुका हुआ है, तो अब कुछ दिन पहले टील्प था, टीटीप थो बहुत पुरा नहीं टौपी पहने के वेटा है, पेलल्पी पने प्तेम के तो पेल्ल्पी प्तेम्स तरप प्तेम्गे तो फिलल्ल्प तेम् माइं हैं, बीवियां हैं, बच्चे हैं, उनका क्या कुसूर, उनको तो हमने मेंस्ट्रीम में लाना हैं, वो तो तालिप, वो क्या वो TTP fighters थे, ये तो हमें बताएं, ये भी हमारी रियासत की बहुत बहुत बढ़ जल्गी नचे उनका ख्याला है, हमारी रियासत को इतनी देर की बात करते थे, फेर ट्रायल की बात करते थे, तब हम लोग टेरिस्स सिंपताइजर्स थे, तो कोई मतलब रियासत जो है, वो माइं तो बनाएं, क्योंके वो तैसला बदलती रहती है, और एक्स्पेक्टेशन होती है, कि हम भी अपना जो जहन है, वो नहीं इस्तमाल करें और बस बिल्कुल ब्लाइंड ली, जैसे बहुते है ना, बिल्कुल एम्टी वैसल्स ऑफ दे स्टेट, हम वो बन जाएंगे, जो हमें फीड किया जाएगा, हम रोबोट की तरह वो ही बात करेंगे, यह रियासत हम से चाहती है, तो यह देखे यह बलकुल फेर दुन्या में इसा होता है, अमरीका ने भी वारन टेरर में भी यह किया था, तो पाकिस्तान क्यों ना करें, हर कोई डील्स करता है, डील्स करने में कोई बुरी बात नहीं है, ठीक है, आपके सिटिजन्स हैं, आप उनके साथ बातचीत करें, लेकिन किन टर्म्स पे, यह अकेला PTI यह हमा पादा तो वह सफर करेंगे, इसमें के पॉइंट व्यू यह भी है कि जो रियासत है, वह इन सारे मौईदे करने से पहले एक दफाई जो विक्टम्स हैं, वह एपीएस के वालदेयन है, एपीएस के वालदेयन है, जो इन मुल्टिपल अटेक्स के विक्टम्स जो थे, उनक उनकी क्या राए है, क्योंकि वह भी इस मुल्क के शहली है और उनका राइट है, कि इतनी बड़ी लॉस के बाद कोई उनका सुनने वाला तो हो, कोई उनकी चोट पे मरहम रखने वाला तो हो, यह रियासत का काम है, लिकिन रियासत फिल हाल इसमें इंट्रस्टिड नहीं ल जाएगी, थैंक यू फो वाचिंग अरुद कार्ट